नमस्कार दोस्तों भुद्वस्वागते आप सभी का हमारे चैनल EKB मीडिया में एक बार फिर से दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सिंबा के फर्स्ट डे बोक्स ओफिस प्रेडिक्शन के बारे में तो दोस्तों फिल्म का ट्रेलर रिलीज हो चुका है और मैं ज़्यादा अब फिल्म का ट्रेलर देखके सभी के मन में एक सवाल है कि दोस्तों ये फिल्म रिलीज होने वाली है 28 दिसंबर को यानि जीरो के एक हपते बात तो क्या ये फिल्म बोक्स ओफिस पर सर्वाइब कर पाएगी या नहीं इस फिल्म का बोक्स ओफिस कलेक्शन क्या हो सकता है और ये फिल्म हिट होगी या नहीं तो दोस्तों आपको बता दो कि फिल्म एक हपते बाद रिलीज हो रही और आज के टाइम में जो बड़ी-बड़ी फिल्में है वो एक हपते के अंदर ही निपड जाती हो फिर चाहर हिस्त्री हो या ठकसो पिंदुस्तान हो तो जीरो से क्या उमिद करें वो तो मुझे कुछ पता नहीं क्योंकि फिल्म का ट्रेलर देखने में ठीक ठाक लग रहा हो और इंटेटेनिंग लग रहा है कि फिल्म हिट हो जाएगी लेकिन बात करें सिंबा की तो दोस्तों तो Simba का시는 trailer काफे मास entrepreneurial है, यानि कि single theater में ये film चलना पक्का है, क्योंकि Roish Settie का direction जादा तर मास audience Roish Settie के film में पसंद करती है, क्योंकि Roish Settie के film में मिलता है Comedy, Action, Romance और सब कुछ एक मसाला movie, जो कि मास entertaining रहती है, तो जादा तर मास areas में उनके film चल जाती है, करें इस फिल्म के first day collection के दोस्तों इस film की स्क्रीन काउंट है अबे तक की खबरों की माने तो इस film को रिलिज किया जाना है लगबख 3,000 पे अगर 3,000 पे फिल्म हो रही है है तो रिलिज होते ही दो तो यह फिल्म अपने पहले दिन लग बाविस से पच्चिस करोड तक की ओपनिंग ले लेगी इसके खास वज़े यह है कि भाईया रेनविर सिंग पहली वज़ा तो है क्योंकि उनकी लास्ट फिल्म पदमाओद ने भी काफ़े अच्छा विजनेस किया था और उसी फिल्म से इन्होंने कई नया फिल्म बना लिए उनकी एक्टिंग के जरिये तो कई लोग इंतजार कर रहे थे कि आर फाइनले रेनविर सिंगो कुछ नया अवतार में देखेंगे और इस बार वो पुलिस वाले बनके आ रहे मतलब फिल्म में एक्साइट्मेंट बढ़ा दिये और दूसरी बात इस टेलर के और मतलब फिल्म की वह है रोहिस सेट्टी रोहिस सेट्टी पर पबलिक वरोसा करती कि भईय यह फिल्म एंटेटीनिंग बना आएगा बढ़ा लोजिक हो या नी और आला कि आजका टाइम में लोगों को लोजिक से कोई मतलब ने फिल्म देखने जा रहा है पैसा खर्च कर रहा है तो उन्हें एंटरेटिन्मेंट चीए कि भाई या दो टाई घंटे हम थेटर में बेटे हैं हमें हसा दो थोड़ा एकसन दिखा दो एक आद अच्छे गाने दिखा दो मतलब हमारे पैसे वसुल करवा दो तो वो रोहिस सेटी के फिल्मों में रहता है तो बने इसे बात है कि ये फिल्म को ओपनेंग अच्छे मिलेगी लेकिन दोस्तो तीसरी हला कि बहुत इंपोर्टेंट चीज यह है लेकिन फिल्म वालों को सायथ बता नहीं इसरे important बात यह है कि फिल्म में है आजे देवगन का केमियो जी या दोस्तों फिल्म के ट्रेलर में हमने देखा कि आजे देवगन का केमियो नजर आ रहा है वो एक सीन में भी दिखे और ट्रेलर के narration भी उन्होंने ही कि शुरू से ओई सोर में मतलब आजे देवगन का केमियो सो वहाई एक्से बात है कि आजे देओ handy के जितने फेन है वहु तो بहिया सिंगं को देखने जाएंगे ही जाएंगे क्योंकि पिछले कई टाइम से शिंगं फिल्म को रिलिज उए इतने साल हो चुग है और आजे देओकन के फिल्म भी जाने वाले है, मतलब फिल्म के ओपनिंग बड़ी तगड़ी होगी, आप देखते हैं कि ये फिल्म कैसी बनी और क्या ये फिल्म उमिदों के हिसाब से कारोबार कर पाती है या नहीं, क्योंकि इस फिल्म के लिए सबसे बड़ा टेंशन दो फिल्म है, पहली है KGF और जीरो क्योंकि और अगर ये दोनों फिर्में लोंग रन करेगी तो फिर साथ के सिंबा के कलेक्शन में थोड़ा बहुत उतार चड़ाओ आ सकता है अब देखते हैं कि पबलिक कुन सी फिल्म पसंद करती है के जीरो वेसे दोस्तों आप कुन सी फिल्म देखना पसंद मैं मिलता हूँ आप से अगले वडियो में जब तक के लिए खाल रखे अपना और अपने माता पिता का छेहिद